कुर्साइरा अंडों को 15 सेंटीमीटर लंबा 10 सेंटीमीटर चोड़ा माप के ट्राइको कार्ड पर गोंद से चिपका दिया जाता है हर कार्ड को 16 भागों में बाटा जाता है अब इन अंडों को प्रॉड ट्राइकोग्रामा के साथ रखा जाता है अंडों के पर जिवीकृत हो जाने पर ये काले हो जाते हैं पांच दिनों पश्चात ये ट्राइको कार्ड खेतों में भेजने हेतू तयार हो जाते हैं अगर इन कार्डों को दूर जगहों पर भेजना हो तो इन्हें तीन दिनों बाद ही भेज जाता है जिन थेलियों में कार्ड भेजे जाते हैं उनमें शहद की लकीर लगाई जाती है या शहद में डुबोई गई रूई पोशन हेतू रखी जाती हैं कार्ड पर खीची लकीरों से ये संकेत मिलता है कि ट्राइको कार्ड को खेतों में छोड़ने हेतु कार्ड की किस भाग को काटना है। हर कार्ड को इस प्रकार से मोड कर बंद किया जाता है कि अंडे एक दूसरे से अलग रहें। इस तरीके से ट्राइकोग्रामा को बंद करके खेतों में छोड़ने हेतु भेजा जाता है। प्रकृती में ये हानिकारक सुंडी हेलिकोवर्पा आमीजेरा नुक्लियर पॉलिहेड्रोसिस विशानू या हेचे एन पीवी से दूशित हो जाती हैं। ये संक्रमन केवल कपास की सुंडी में ही हो सकता है।